पूरी दुनिया से परमाणु हथियारों को खत्म करने के लिए अभियान चलाने वाले संगठन International Campaign to Abolish Nuclear Weapons को इस बार शांति के लिए नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। समूह को 2007 में शुरू किया गया था और इस समय दुनिया के 101 देशों में इसके 468 सहयोगी काम कर रहे हैं। civil society के लोग पूरी दुनिया में परमाणु हथियारों पर प्रतिबंध लगाने वाली संधि पर काम कर रहे हैं। नोबेल कमेटी के अध्यक्ष बेरिट रीस एंडरसन ने कहा, इस ग्रुप को यह पुरस्कार इनके प्रयासों के लिए दिया गया है जो इन्होंने परमाणु हथियारों को रोकने के लिए किया। उन्होंने उत्तर कोरिया का मामला उठाते हुए बताया, हम ऐसी दुनिया में रहते हैं जहां परमाणु हथियारों के इस्तेमाल का खतरा हमेशा है। नोबेल शांति पुरस्कार की दौड़ में पोप फ्रांसिस, सऊदी के ब्लॉगर रैफ बदावी, ईरान के विदेश मंत्री मोहम्मद जावेद जरीफ भी शामिल थे। कमेटी ने पुरस्कार की घोषणा के समय कहा कि हम इसके जरिए सभी परमाणु हथियार संपन्न देशों को यही संदेश देना चाहते हैं कि अगर वे इसका इस्तेमाल करते हैं तो ये कितना विनाशकारी साबित हो सकता है। साल 2007 में औपचारिक तौर पर वियना में लॉन्च संस्था को ऑस्ट्रेलिया में शुरू किया गया था। ये संस्था 100 से ज्यादा देशों में काम करने वाले गैर सरकारी संस्थाओं का समूह है। आपको बता दें कि जुलाई 2012 में 122 देशों ने संयुक्त राष्ट्र की संधि पर सहमति जताई थी, जिसमें परमाणु हथियारों पर प्रतिबंध की बात कही गई थी। लेकिन इस संधि से अमेरिका, रूस, चीन, ब्रिटेन, फ्रांस ने खुद को अलग कर लिया था। इसके अलावा कई और परमाणु हथियार संपन्न देशों ने भी इस पर रुचि नहीं दिखाई थी। Team Indilinks.